बहत्तर हूरों के चक्कर में बढ़ा आतंकवाद। पहले कन्हैया, अब उमेश पर आई आंच। उमेश हत्याकांड बना उद्धव के गले की फांस। उमेश हत्याकांड को उद्धव ने क्यों दबाया?
नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनाली। आज सवाल उस जिहादी गैंग पर उठाएंगे जो देश में हिंदुओं के खिलाफ लगातार घिनौनी साजिश को अंजाम दे रही है। राजस्थान के बाद अब महाराष्ट्र के अमरावती में एक हिंदू व्यापारी की जल्लादों ने बेरहमी से हत्या कर दी। इस व्यापारी को भी Nupur Sharma का समर्थन करने पर ठीक वैसे ही मारा गया जैसे कन्हैया के चाकुओं से वार कर हत्या की गई। हैरानी की बात तो यह है कि इस घटना को उद्धव राज में यानी 21 जून को अंजाम दिया गया, लेकिन मामले में एक्शन लेने की बजाय उद्धव प्रशासन ने इसे रफा दफा कर दबा दिया और तो और इस केस को लूटपाट दिखाने की कोशिश की, जबकि एक भी रुपया इधर से उधर नहीं हुआ। सिर्फ हुई तो उमेश की हत्या, जिससे सवाल सुलग रहे हैं कि
उद्धव ठाकरे ने अमरावती हत्याकांड को क्यों छुपाया? उमेश की हत्या पर पीड़ित परिवार की आवाज किसने दबाई? क्या देश में हिंदुओं के खिलाफ नेटवर्क काम कर रहा है? क्या अमित शाह के बाद मोदी लेंगे बड़ा एक्शन?
अब उद्धव ठाकरे इन सवालों का जवाब दें, बताएं कि आखिर क्यों उन्होंने इस घटना को दबाया। वैसे तो हर मुद्दे में टांग अड़ाने वाले संजय राउत कन्हैया की हत्या पर भी जमकर छाती पीट रहे थे, उसे इंसाफ दिलाने की मांग कर रहे थे। क्यों संजय राउत जैसे नेता ने उमेश की आवाज नहीं उठाई? क्यों मामले को रफा दफा किया? Nupur Sharma के समर्थन पर उमेश की हत्या के लिए वहां की मीडिया, वहां का पुलिस प्रशासन सब जिम्मेदार है, क्योंकि उन्होंने इतनी बड़ी घटना को छुपाया। सबके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए। वहां पुलिस अधिकारियों को तो तत्काल सस्पेंड कर देना चाहिए। हो सकता है कि उद्धव ने इस घटना को बवाल ना मचे, हिंदू सड़कों पर ना आए, इसलिए ही दबा दिया हो, क्योंकि पहले ही उनकी सरकार हिंदुत्व के मुद्दे पर घिरी हुई थी। इस घटना के बाद और ज्यादा लोगों का गुस्सा उन्हें झेलना पड़ जाता, इसलिए उद्धव ठाकरे ने उमेश की हत्या के केस को उठाने नहीं दिया। ये मामला तो शिंदे की सरकार बनते ही उठा है। शिंदे सरकार ने मामले की भनक लगते ही जांच के आदेश दे दिए, क्योंकि पता चला कि ये भी सरतन से जुदा वाला मसला था। वहीं अमित शाह राजस्थान की घटना के तुरंत बाद अमरावती की घटना में एक्शन मोड में नजर आए। तुरंत इस घटना के भी NIA जांच के आदेश दिए गए। NIA की इन दरिंदों की 10 दिन की रिमांड भी मिल गई है। अब इनसे पूरी कहानी उगलवाई जाएगी। वहीं हिंदू संगठनों ने इन जिहादियों को फांसी की मांग की है। तो वहीं कोर्ट में वकीलों ने इनके खिलाफ जमकर नारेबाजी की। वकीलों का गुस्सा इस कदर फूटा कि जब इन्हें पेशी के बाद जेल ले जाया जा रहा था तो वकील कोर्ट में जल्लादों को पीटने लगे। जैसी हरकत इन्होंने की उसकी सजा तो इन्हें ऑन the spot दे देनी चाहिए, क्योंकि इन्होंने भी जैसे उदयपुर के कन्हैया की गला रेत कर हत्या कर दी गई थी, ठीक उसी तरह ही अमरावती के उमेश को भी गले पर वार कर मारा गया। उमेश की हत्या के लिए रेकी की तस्वीरें सीसीटीवी में कैद हुई, जिसके आधार पर हत्यारे पकड़े गए। अब इन हत्यारों के मददगारों की तलाश की जा रही है। ये सब एक्शन शिंदे के कुर्सी संभालने के बाद हुआ है, क्योंकि उद्धव ठाकरे ने तो फजीहत और हिंदू मुस्लिम होने की वजह से ही इस विवाद को दबा दिया था। मामले को जिहादियों के जरिए हत्याकांड न बताकर लूटपाट के दौरान हत्या करार दिया गया था, जबकि ये मामला भी Nupur Sharma के समर्थन से जुड़ा हुआ था। बीजेपी अब भी यही आरोप लगा रही है कि महाविकास अघाड़ी की सरकार ने इस मामले को दबाया था। ठाकरे को अब इस मुद्दे पर आकर जवाब देना चाहिए कि आखिर इतनी बड़ी घटना पर उन्होंने क्यों पर्दा डाला, किसे वो बचाना चाहते थे, क्योंकि एक बार फिर उद्धव ठाकरे ने हिंदुओं के भावनाओं के साथ खिलवाड़ किया। क्यों एक हिंदू शख्स के परिवार को इंसाफ के लिए दबना पड़ा? क्यों मामले को दबाकर जिहादियों की गैंग के हौसले बढ़ाए गए? खैर, उद्धव जवाब देना दे, एनआईए की टीम सब खोद निकालेगी और पता लगाएगी कि कहीं बहत्तर हूरों वाला नेटवर्क पूरे देश में तो काम नहीं कर रहा। एनआईए इसी बात की जांच कर रही है कि कहीं ये लोग एक संगठन के लोग तो नहीं जो हिंदुओं को टारगेट कर रहे हैं, और अगर ये एक संगठन के लोग हैं तो फिर ये बहुत बड़ा चिंता का विषय है। तो अब मामले की गंभीरता को देखते हुए शाह ने तो तुरंत एक्शन ले लिया। मोदी को भी इनके खिलाफ आकर कुछ बड़ा फैसला लेना चाहिए ताकि देश में फैले इस्लामी आतंकवाद पर लगाम लगाई जा सके, क्योंकि ये जिहादी संगठन धीरे-धीरे देश में घुन लगाकर विदेशों से चंदा इकट्ठा कर मुस्लिम युवाओं का माइंड वॉश कर रहे हैं ताकि वो लोग हिंदुओं के खिलाफ नफरत को अंजाम तक पहुंचा सके, जिसका नतीजा हमने राजस्थान के बाद महाराष्ट्र में भी देख लिया। अब इस मामले को गंभीरता से लेते हुए मोदी सरकार को बड़े से बड़ा एक्शन लेने की जरूरत है। वहीं अब उद्धव ठाकरे भी इस केस को दबाकर बुरे फंस गए हैं। आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया, इस पर तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं। इसकी जांच भी शिंदे सरकार ने शुरू करवा दी है। जल्द पूरे खेल का पर्दाफाश हो जाएगा, जैसा कि राजस्थान के कन्हैया के केस में हुआ। कन्हैया के आरोपियों को तो सलाखों में डाला ही गया, साथ ही उनके जो जिहादी संगठनों और पाकिस्तान का कनेक्शन निकला उसने सभी को चौंका दिया। कन्हैया के केस में पाकिस्तान से रेकी तक की खबर सामने आई थी कि कैसे इन लोगों को सरतन से जुदा की ट्रेनिंग दी गई और कैसे इन लोगों ने आकाओं के कहने पर हिंदुओं को निशाना बनाया। खैर, अब जल्द ही इस केस में भी बड़ा खुलासा होने वाला है। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। कल फिर नए सवालों के साथ पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।